हेलो दोस्तों, नमस्कार। K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। आज हम MOCK TEST SERIES स्टार्ट करेंगे जिसमें से 30 क्वेश्चंस प्रत्येक दिन करने के लिए मिलेंगे। यह क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप 30 क्वेश्चनों में से 25 क्वेश्चन भी कर लेते हैं तो आपका सीटेट 100% क्लियर होगा। तो आज हम सीरीज स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन होगा, बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो ए मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, बी है जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, सी है बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना करेगा, डी है किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। तो करेक्ट आंसर बताएं यहाँ पे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, किसी बच्चे की संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कल्पना शक्ति एवं अमूर्त चिंतन बाल विकास की किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? फर्स्ट ए है शैशवावस्था में, बी है बाल्यावस्था के प्रारंभ में, सी है बाल्यावस्था के उत्तरार्ध में, डी है किशोरावस्था में। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कल्पना शक्ति और अमूर्त चिंतन बाल विकास की किस अवस्था में प्रारंभ हो जाता है? तो कल्पना शक्ति और अमूर्त चिंतन बाल विकास की बाल्यावस्था के उत्तरार्ध में स्टार्ट हो जाता है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल्यावस्था में शिक्षण होना चाहिए। ए है बालक की क्षमताओं के अनुसार, बी है बालक की रुचियों के अनुसार, सी है उपयुक्त ए एवं बी दोनों, डी है शिक्षक की रुचि के अनुसार। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बाल्यावस्था में शिक्षण किस प्रकार का होना चाहिए। तो बाल्यावस्था में शिक्षण बालक की क्षमताओं के अनुसार, रुचियों के अनुसार होना चाहिए। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त ए और बी दोनों। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन है। ए है स्किनर का, बी है मैकडूल का, सी है वुडवर्थ का, डी है पियाजे का। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया, गया है मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। तो कथन पूछा गया है, तो कथन बताएंगे यहाँ पे। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट स्किनर का कथन है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालिकाएं भाषा विकास में बालकों से किस अवस्था में आगे रहती हैं? ए है किशोरावस्था में, बी है बाल्यावस्था में, सी है शैशवावस्था में, डी है प्रत्येक अवस्था में। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालिकाएं हैं, जो लड़कियां हैं, भाषा विकास में बालकों से किस अवस्था में आगे रहती हैं? तो बालिकाएं भाषा विकास में बालकों से प्रत्येक अवस्था में आगे रहती हैं। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा डी। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। सीखना प्रारंभ में, माफ कीजिए, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन है। ए है क्रो व क्रो का, बी है प्याजे, सी है स्किनर, डी है कोहलर। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य प्रक्रिया है, यह कथन है। तो कथन पूछा गया है, तो आंसर है यहाँ पे, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा, यह कथन स्किनर जी ने दिया है। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक बच्ची को उसके पिता चहलकदमी करा रहे थे। बच्ची जानती थी कि चिड़िया जैसी चीजें होती हैं, परंतु उसने कभी पतंग को नहीं देखा था। पतंग को देखकर उसने कहा, चिड़िया को तो देखो। उसके पिता ने कहा, यह एक पतंग है। यह उदाहरण दिखाता है। ए है सम्मिलन, बी है समायोजन, सी है संरक्षण, डी है वस्तु का प्रदर्शन। तो क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक बच्ची उसके पिता चहलकदमी करा रहे थे, मगर बच्ची जानती थी कि चिड़िया जैसी चीजें होती हैं। बच्ची को पतंग के बारे में नहीं पता था। तो बच्ची ने आकाश में पतंग को उड़ते हुए देखा, तो बच्ची ने कहा चिड़िया को तो देखो। तो उसके पिता ने कहा कि यह पतंग है। तो यह उदाहरण किसकी ओर संकेत करता है? इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। तो आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यह उदाहरण सम्मिलन की ओर संकेत करता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा, माफ कीजिए, करेक्ट आंसर जी सही है, सम्मिलन की ओर करता है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। कैटल द्वारा विश्लेषित किए गए व्यक्तित्व शील गुणों की संख्या कितनी है? ए है थर्टीन, बी है फिफ्टीन, सी है सिक्सटीन, डी है फोर्टीन। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि कैटल द्वारा विश्लेषित किए गए व्यक्तित्वशील गुणों की संख्या कितनी है? तो संख्या बतानी है यहाँ पे। तो कैटल द्वारा जो विश्लेषित किए गए व्यक्तित्वशील गुणों की संख्या है वो हमारी हो जाएगी सिक्सटीन दी गई है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
मेरेडिथ के अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे, कम स्वस्थ एवं विकसित ए के अकॉर्डिंग, बी है अधिक स्वस्थ और विकसित, सी है अधिक स्वस्थ एवं कम विकसित, डी है स्वस्थ नहीं पर विकसित। तो मेरेडिथ के अध्ययन के अनुसार या उनके आधार के अनुसार कहा गया है कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बच्चे या बालक विकसित होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। तो यहां पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा अधिक स्वस्थ और विकसित होते हैं। तो करेक्ट आंसर होगा यहां पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की व्याख्या उस व्यवहार परिवर्तन के संबंध में नहीं की जा सकती जिनका संबंध होता है। ए है जन्मजात प्रवृत्तियों से, बी परिपक्वता और शरीर की अस्थायी स्थितियों से, सी है ए और बी दोनों ही, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम की व्याख्या उस व्यवहार परिवर्तन के संबंध में नहीं की जा सकती है जिसका या जिनका संबंध होता है। तो संबंध किससे होता है ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा जन्मजात प्रवृत्तियों से, परिपक्वता और शरीर की अस्थायी स्थितियों से। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे हमारा ए और बी दोनों ही। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की मुख्य विशेषता है। ए है व्यवहार में परिसंशोधन, बी है प्रगतिशील व्यवहार व्यवस्थापन की प्रक्रिया, सी है वह प्रक्रिया जो व्यक्ति को अच्छे अथवा बुरे के रूप में प्रतिस्थापित करती है, डी है उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे क्वेश्चन में अधिगम की मुख्य विशेषता पूछी गई है, तो अधिगम की मुख्य विशेषता क्या है? तो यहाँ पे अधिगम की अगर हम बात करते हैं, व्यवहार में परिसंशोधन, प्रगतिशील व्यवहार व्यवस्थापन की प्रक्रिया, वह प्रक्रिया जो व्यक्ति को अच्छे तथा या अथवा बुरे के रूप में प्रतिस्थापित करती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के संदर्भ में यह कहा जा सकता है कि ए है अधिगम एक प्रक्रिया है, बी अधिगम प्रतिफल है, सी है अधिगम प्रक्रिया तथा प्रतिफल दोनों ही है, डी है अधिगम पर परिस्थितियों में नहीं होता है। तो जैसे कि अभी क्वेश्चन पूछा कि अधिगम के संदर्भ में क्या कहा जा सकता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी, अधिगम प्रक्रिया तथा प्रतिफल दोनों ही है। टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक शिक्षक कक्षा में पढ़ाते समय किसी बिंदु को समझाने के लिए कई उदाहरण प्रस्तुत करता है। शिक्षक की यह प्रक्रिया निम्नलिखित में से व्यवहार के किस पक्ष के अधिगम विकास में सहायक है? ए है संज्ञानात्मक पक्ष, बी है भावात्मक पक्ष, सी है क्रियात्मक पक्ष, डी है तीनों ही पक्षों में। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि एक शिक्षक है कक्षा में पढ़ाते समय किसी बिंदु को समझने के लिए या किसी बिंदु को समझाने के लिए कई उदाहरण प्रस्तुत करता है, तो शिक्षक की यह प्रक्रिया है किसकी ओर संकेत कर रही है, किसकी ओर बता रही है? तो आंसर दीजिए यहाँ पे, आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा संज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष और क्रियात्मक पक्ष, तो तीनों ही पक्ष हमारे होंगे इसमें, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण व्यवहार के संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित अधिगम नहीं है? तो ए यहाँ पे हमारा प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए उपरांत व्यक्ति टंकण कार्य करने लगता है। बी है कक्षा में व्याख्यान सुनने के पश्चात विद्यार्थियों में प्रत्ययों के प्रति समझ उत्पन्न हो जाती है। सी है विद्यार्थी कक्षा में अध्ययन करने के उपरांत समाचार पत्र पढ़ लेता है। डी है एक व्यक्ति फ्रेंच भाषा को सीखने के उपरांत फ्रेंच लेख का हिंदी में अनुवाद कर सकता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन को पहले पढ़ेंगे सही, फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। बच्चे क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं और डायरेक्टली उसका आंसर देते हैं। अगर हमें क्वेश्चन सही से पढ़ना है कि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा गया है, तो क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा उदाहरण व्यवहार के संज्ञानात्मक पक्ष में से संबंधित अधिगम नहीं है। बाकी यहाँ पे तीन अधिगम क्या इससे संबंधित होंगे, तीन ऑप्शन संबंधित हैं और एक यहाँ पे नहीं है, तो नहीं वाला आंसर वही हमारा करेक्ट होगा। तो आंसर यहाँ पे देखेंगे कि प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत व्यक्ति टंकण कार्य करने लगता है, तो यही अधिगम से संबंधित नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? ए है बुद्धि, बी है सृजनात्मकता, सी है बुद्धि एवं सृजनात्मकता, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा बी, सृजनात्मकता। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। अभिवृत्ति है, ए है एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है। बी है एक ऐसी विशेषता जो व्यक्ति की योग्यता का परिचय है जिसे किसी प्रदत्त क्षेत्र में विशिष्ट प्रशिक्षण, ज्ञान अथवा कौशल से सीखा जा सकता है। सी है व्यक्ति की बीजभूत क्षमता जो कि विशिष्ट प्रकार की होती है। डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अभिवृत्ति के बारे में पूछा गया है तो आंसर दें यहाँ पे, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एक भावनात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी और नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फ्राइड के मतानुसार हमारे वे ही अनुभव विस्मृति हो जाते हैं जो ए है दुखदाई होते हैं, बी है सुखदाई होते हैं, सी है अधिगम से संबंधित होते हैं, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि फ्राइड के अनुसार हमारे वे अनुभव विस्मृत हो जाते हैं, तो आंसर दिया यहाँ पे, आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा दुखदाई हो जाते हैं। तो आंसर हमारा करेक्ट है यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्ति के विकास में दो मूलभूत आवश्यकता हैं, प्रथम अभाव की आवश्यकताएं, द्वितीय शारीरिक एवं रासायनिक आवश्यकताएं। यह मत निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व सिद्धांतवादी ने प्रस्तुत किया है? ए है कॉलर रोजर्स, बी है इब्राहिम मैस्लो, सी है हेनरी ए मुरे, डी है महर्षि अरविंद। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि व्यक्ति के विकास में दो मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं, प्रथम है अभाव की आवश्यकताएं और द्वितीय है शारीरिक और रासायनिक आवश्यकताएं। तो यह मत निम्न में से किस व्यक्तित्व सिद्धांतवादी ने प्रस्तुत किया था? तो यह मत जो प्रस्तुत किया था वो थे इब्राहिम मैस्लो। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नीचे दिए गए मनोवैज्ञानिकों में से व्यक्तित्व संबंधी लक्षणों अथवा गुणों को चार वर्गों यथा सामान्य गुण, अनोखे विशिष्ट गुण, सतही गुण तथा स्रोत गुण में वर्गीकृत किया है। ए है जुंग ने, बी है अल्पर्ट ने, सी है कैटल ने, डी है आइजेनिक ने। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो वैज्ञानिक नीचे दिए गए हैं उनमें से व्यक्तित्व संबंधी लक्षणों अथवा गुणों को चार वर्गों यथा सामान्य गुण, अनोखे, विशिष्ट गुण, सतही गुण, स्रोत गुण में वर्गीकृत किया है। तो आंसर दें यहाँ पे, आंसर में यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी, यह वर्गीकृत किया है कैटल ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। शिक्षण सीखने के लिए उद्दीपन, मार्गदर्शन तथा दिशा बोध है, यह विचार निम्नलिखित शिक्षा शास्त्रियों में से किसके संबंधित है? बी है बी ओ स्मिथ, माफ कीजिए, ए है बी ओ स्मिथ, बी है क्लर्क, सी है बर्टन, डी है थॉमस एफ ग्रीन। तो क्वेश्चन बोला गया कि शिक्षण सीखने के लिए उद्दीपन, मार्गदर्शन तथा दिशा बोध है, यह विचार किस शिक्षा शास्त्री ने संबंधित है? तो आंसर है यहाँ पे, आंसर हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी, यह विचार बर्टन ने दिया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण क्रिया के तत्व होते हैं। ए है दो, बी है तीन, सी है चार, डी है पांच। तो क्वेश्चन में शिक्षण प्रक्रिया के तत्व पूछे गए तो कितने होते हैं? तो आंसर यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा तीन तत्व होते हैं। कौन कौन से होंगे? विद्यार्थी, शिक्षक और हमारा पाठ्यक्रम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस शिक्षा शास्त्री ने शिक्षण को अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया माना है? ए है जॉन डीवी, बी है फ्लैडर, सी है एडम्स, डी है रायवर्न। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि किस शिक्षा शास्त्री ने शिक्षण को अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया माना है? तो यहाँ पे हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा बी, फ्लेडर ने इसे माना है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्यार्थियों में शुद्ध एवं यथार्थ निरीक्षण मापन करने की योग्यता के विकास हेतु निम्नलिखित में से उपयुक्त विधि है। ए है अन्वेषण विधि, बी है समस्या समाधान विधि, सी है प्रयोगात्मक विधि, डी है प्रदर्शन विधि। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्यार्थियों में शुद्ध एवं यथार्थ निरीक्षण अथवा या एवं मापन करने की योग्यता के विकास हेतु कौन सी विधि सबसे उपयुक्त है? तो आंसर दें यहाँ पे, आंसर हमारा जो करेक्ट हो जाएगा सी, प्रयोगात्मक विधि से शुद्ध एवं यथार्थ निरीक्षण मापन किया जा सकता है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन लाइक करते हैं साथ साथ में। शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारगत रूप में लिखना यह निम्नलिखित में से किस शिक्षण सोपान के अंतर्गत समाहित है? ए है शिक्षण नियंत्रण, बी है शिक्षण संगठन, सी है शिक्षण योजना, डी है शिक्षण अग्रसरण। तो क्वेश्चन पूछा है कि शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारगत रूप में लिखना निम्नलिखित में से किस शिक्षण सोपान को अंतर समाहित करता है? तो आंसर होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट शिक्षण संगठन, शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारगत रूप में लिखना शिक्षण सोपान के अंतर्गत समाहित है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन के क्षेत्र से अभिप्राय है। ए है विद्यार्थियों में शिक्षण उपरांत आए हुए व्यवहारगत परिवर्तन, बी है शिक्षण विषय वस्तु का शिक्षक द्वारा पूर्ण करना, सी है शिक्षा में मूल्यांकन की भूमिका, डी है शैक्षणिक गतिविधियों को नियमानुसार मूल्य प्रदान करना। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि मूल्यांकन के क्षेत्र से क्या अभिप्राय है। मूल्यांकन के क्षेत्र के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा होना चाहिए कि विद्यार्थियों में शिक्षण उपरांत आए हुए व्यवहारगत परिवर्तन से मूल्यांकन के क्षेत्र से अभिप्राय होता है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रक्रिया में संवाद के लिए प्रमुख रूप से आवश्यक है। ए है सौंदर्यपूर्ण वातावरण, बी है आत्मीय वातावरण, सी है भिन्नतापूर्ण वातावरण, डी है प्रजातांत्रिक वातावरण। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया में संवाद के लिए प्रमुख आवश्यक है, तो संवाद के लिए क्या आवश्यक है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि आप बात करते हैं सौंदर्यपूर्ण है वातावरण, तो सौंदर्यपूर्ण वातावरण भी शिक्षक या कक्षा प्रक्रिया में सबसे बेहतरीन होगा। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम के पुनर्बलन सिद्धांत के प्रतिपादक हैं।
ए है सी एल क्लार्क, बी है क्लार्क ए एल, सी है स्परमैन, डी है एच जड़। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि अधिगम के पुनर्बलन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्लर्क ए, माफ कीजिए Clark L Hull, correct answer हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 देश में लागू हुआ। ए है 1 अप्रैल 2009, बी है 1 अप्रैल 2010, सी है 1 नवंबर 2009, डी है 1 नवंबर 2010। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि बालकों की या बालकों की मुफ्त शिक्षा अनिवार्य अधिनियम शिक्षा का जो अधिकार है 2009 में देश में लागू हुआ था, तो किस डेट को या किस तारीख को लागू हुआ था, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आंसर यहाँ पे यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा 1 अप्रैल 2010 को यह लागू हुआ था पूरे देश में, जो कि इसमें कहा गया था कि 14 साल के बच्चों तक फर्स्ट से लेकर 8 क्लास तक शिक्षा अनिवार्य या निःशुल्क दी जाएगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समायोजित व्यक्ति की विशेषताएं हैं। ए है स्वयं एवं वातावरण के मध्य उचित संतुलन, बी है स्पष्ट एवं निश्चित लक्ष्य, सी है सामाजिकता की भावना, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि समायोजित व्यक्ति की विशेषता है, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए स्वयं एवं वातावरण के मध्य उचित संतुलन, स्पष्ट एवं निश्चित लक्ष्य, सामाजिकता की भावना। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, तो डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बालक के समायोजन को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। ए है शारीरिक क्षमता, बी है भग्नाशय, सी है मानसिक द्वंद्व एवं तनाव, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालक के समायोजन को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। क्वेश्चन को हमें सीटेट में सही से पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन में इस प्रकार के क्वेश्चन सीटेट में काफी आते हैं, नहीं वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं और स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि क्वेश्चन पढ़ते हैं और आंसर करेक्ट दे देते हैं। ऐसा नहीं होता है, क्योंकि क्वेश्चन को पढ़ना है पहले से कि क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है या किस प्रकार से पूछा गया है, तो उसी अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ेंगे उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नहीं में दिया गया है तो तीन यहाँ पे क्वेश्चन को टच करते हैं या उनके आंसर हो सकते हैं और एक नहीं वाला आंसर हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, तो डी आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, दोस्तों के साथ में ऐसे वीडियो को शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।